हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले stock market की हिस्ट्री के बारे में। जिस तरह हमारे कंट्री के फ्रीडम की जर्नी ईजी नहीं थी, उसी तरह stock market की भी जर्नी ईजी नहीं थी। आज से 400 साल पहले stock market की शुरुआत हुई थी। सन 1600 के टाइम पे जब नक्शे की भी खोज नहीं हुई थी, उस टाइम पे कंपनी हुआ करती थी डच ईस्ट इंडिया कंपनी। जैसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, सेम वैसे ही डच ईस्ट इंडिया कंपनी हुआ करती थी, जो कि शिप के थ्रू अदर कंट्री से इंपोर्ट एक्सपोर्ट करती थी, जो कि अदर कंट्री में अपने शिप को बिजनेस करने के लिए भेजती थी। रास्ता बहुत ही लंबा हुआ करता था, यानी हज़ारों किलोमीटर का रास्ता हुआ करता था, जिसमें बहुत सारे पैसे भी लगते थे, जो कि पर्टिकुलर एक पर्सन के पास होना इम्पॉसिबल था। तो इस कंपनी ने ओपनली बीडिंग की कि आप हमारे शिप में पैसा लगाओ और जब ये शिप हमारी बिजनेस करके वापस आएगी, उसमें से जो भी प्रॉफिट होगा उसमें से हम आपको शेयर प्रोवाइड करेंगे। बट ये काम बहुत रिस्की था, बिकॉज जो भी शिप जाती थी उसमें से या तो कुछ डूब जाती थी या फिर अदर कंट्री में लूट ली जाती थी। तो लोगों ने डिसाइड किया कि हम एक शिप में पैसा लगाने से अच्छा मल्टीपल शिप में पैसा लगाएं। चांसेस इज़ वेरी हाई कि कोई ना कोई शिप वापस तो आएगी आएगी और हमारी इन्वेस्टमेंट डूबेगी नहीं, जिसको आज की डेट में हम डाइवर्सिफाइड इन्वेस्टमेंट कहते हैं। अब इस तरह वहाँ के डॉक्स पर ओपनली बीडिंग होने लगी। डॉक्स उसे कहते हैं जहाँ से शिप अदर कंट्री में जाने के लिए रवाना होती है। देखते ही देखते ये सिस्टम बहुत ही सक्सेसफुल हो गया था, बिकॉज कंपनी को अपने इन्वेस्टर मिल गए थे और जो भी इन्वेस्टर थे उनको एक पैसा कमाने का अपना प्लेटफॉर्म मिल गया था। और आपने बुक्स में तो पढ़ा ही होगा कि उस टाइम पे ऐसे करते करते डच ईस्ट इंडिया कंपनी और ईस्ट इंडिया कंपनी कितनी रिच हो गई थी। अब आपके मन में आ रहा होगा कि स्टॉक एक्सचेंज किसे कहते हैं। स्टॉक एक्सचेंज उस जगह, उस बिल्डिंग को कहते हैं जहाँ पे हम डिफरेंट कंपनी के स्टॉक को बाय और सेल करते हैं। इंडिया का अपना दो सबसे पॉपुलर स्टॉक एक्सचेंज है, एक nse national stock exchange, दूसरा bse Bombay stock exchange. Bombay stock exchange में अप्रॉक्स चौवन सौ कंपनियाँ लिस्टेड हैं और दूसरी तरफ नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में अप्रॉक्स सत्रह सौ कंपनियाँ लिस्टेड हैं। अगर हम कहें कि इतनी सारी कंपनियों के परफॉर्मेंस को कैसे ट्रैक किया जाए तो इसके लिए एक मेजरमेंट बनाया गया है जिसको nifty और sensex कहते हैं। nifty इंडिया की टॉप फिफ्टी कंपनियों का ग्रुप होता है जो कि इन फिफ्टी कंपनियों के स्टॉक प्राइस को इंडिकेट करता है और प्रेजेंट टाइम में nifty का प्राइस अप्रॉक्स चौबीस हज़ार है। और दूसरी तरफ sensex इंडिया की टॉप थर्टी कंपनियों का ग्रुप होता है जो कि इन थर्टी कंपनियों के स्टॉक प्राइस को इंडिकेट करता है। sensex का फुल फॉर्म सेंसिटिविटी इंडेक्स होता है और sensex का जो प्राइस है अप्रॉक्स अस्सी हज़ार है। दोस्तों, जब stock market की शुरुआत हुई थी उस टाइम पे जो हमारे शेयर्स होते थे सारे फिजिकली फॉर्म में होते थे, सारे पेपर्स पे होते थे, जो कि बहुत ही रिस्की होते थे, कभी भी खो जाने का डर होता था। बट जैसा कि आपको भी पता है कि आज की डेट में पूरा ज़माना डिजिटली हो गया है, तो आज की डेट में जो भी शेयर्स होते हैं वो सारे डिजिटली होते हैं। stock market में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको फर्स्ट ऑफ ऑल एक ब्रोकर की ज़रूरत होती है। जैसे आज के डेट में बहुत सारे ब्रोकर हैं, जैसे angel one, Groww, Zerodha, Upstox, ऐसे करके बहुत सारे ब्रोकर हैं जिनमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। इसके बाद आपको एक डीमैट अकाउंट की ज़रूरत होती है जिसमें आपके सारे स्टॉक सेफली कलेक्ट होते हैं। इसमें ना कहीं आपका खोने का डर होता है, ना कहीं चोरी होने का डर होता है। आई होप stock market के इंटरेस्टिंग जर्नी आपको अच्छी लगी होगी। You can share the video to spread the awareness. Thank you.